आप देख रहे हैं the right news और मैं हूं रोहित भट्ट। आज फिर से the right conversation में हमारे साथ बात करने के लिए Ajay Bharti जी हैं और उसी बर्निंग इशू पे जो आपको पता है PM package employees को लेके और बहुत सारी बातें हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया the Right News से बात करने।
नमस्कार रोहित जी, और बहुत बहुत आभार, आपने मुझे समय दिया और एक मौका दिया बात करने के लिए।
अजय जी, लास्ट टाइम जब आप आए थे आपने बहुत सारे बातें बोली पीएम पैकेज को लेके, पीएम एम्प्लॉयज़ को लेके। अभी एक और सवाल हमारे सामने खड़ा होता है कि अगर आप पीएम पैकेज एम्प्लॉयज़ की वापसी की बात कर रहे हैं तो वापसी उनके रहने की जगह का बहुत बड़ा एक समस्या है कि वो जाएंगे तो जाएंगे कहाँ, तो उसके लिए क्या सोचा है आप लोग?
एकदम एक बिल्कुल बेसिक चीज़ है ये कि उनकी सुरक्षित वहाँ पर निवास, the secure accommodation, ये सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एडमिनिस्ट्रेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिसमें अभी तक एडमिनिस्ट्रेशन कंप्लीटली फेल हुआ है। एक तो वो कि बहुत डिले हो गया उसमें, चाहे जो भी रीज़न हो, जो भी रिस्पॉन्सिबल हो, लेकिन फैक्ट ये है कि आज की डेट में सरकार के पास एक तो इवन जो पीएम पैकेज जिसके लिए प्रोविजंस है कि आपको ट्रांजिट accommodation उनके लिए देना है, एक तो वो है। फिर एक बहुत बड़ा चंक ऐसा है कि जो पीएम पैकेज में नहीं है, जो ऑल रिजर्व्ड कैटेगरीज के एम्प्लॉयज़ हैं, उनके पास तो accommodation ही नहीं है। उस कॉन्टेक्स्ट में एक बड़ी ज़बरदस्त विडंबना बनी हुई है, क्योंकि जो कश्मीर में जो जिन घरों में ये एम्प्लॉयज़ रहते थे या रहते हैं अभी तक कुछ केसेस में, वो मकान मालिक भी आजकल डरे हुए हैं। हम उनके डर को एकदम डिस्कार्ड नहीं कर सकते, हम उसको इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि उनको लगता है कि अगर ये टारगेट बने तो हम भी मुसीबत में फंसेंगे। इसलिए अगर एम्प्लॉयज़ को हम बुला रहे हैं वापस कि आप जॉब पर आ जाओ, उनकी जो रहने की जगह है वो एडमिनिस्ट्रेशन को बताना चाहिए, जी ये है, ये आपके पास है, ये तैयार है। मैं एम्प्लॉयज़ की ऑन बिहाफ ऑफ एम्प्लॉयज़ कह रहा हूँ कि वो आने को रेडी है। मेजॉरिटी ऑफ देम, कुछ थोड़ा सा हिस्सा होगा उसको छोड़ दीजिए, लेकिन ये जो मेजॉरिटी जाने को तैयार है वो जाएंगे कहाँ, ये एडमिनिस्ट्रेशन नहीं बताएगी तो कौन बताएगा? पता नहीं क्यों इसमें मैं आज कॉन्स्टिट्यूशन डे है हम सबका, सबको मैं बधाई भी देता हूँ, लेकिन इस वक्त जो एक डेमोक्रेटिक कंट्री में अंडर कॉन्स्टिट्यूशन जो एडमिनिस्ट्रेशन चलती हो वो इस तरह से एक ज़िद करे, इस तरह से एक इनसेंसिटिविटी को डिमॉन्स्ट्रेट करे, अच्छा नहीं लगता है। हम अभी एलजी साहब से मिले भी थे उनकी तरफ, और मैं दोबारा दोहराऊंगा कि एडमिनिस्ट्रेशन को इनसेंसिटिविटी को छोड़कर रियलिस्टिक बनकर accommodation के इशू को एड्रेस करना ही चाहिए और उसे रिलेटेड जो भी इशू है उनको भी करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है।
जी अजय जी, अजय जी का कहना है कि बहुत सारे युवा हैं जो पीएम पैकेज एम्प्लॉयज़ वो वापस जाना चाहते हैं, मगर मेन मुद्दा जो है वो accommodation का ही उनका रहेगा। अजय जी, आप आप जैसे जानते हैं कि कल ही एक उनका प्रेस क्लब के सामने एक उनकी उनका प्रदर्शन हुआ। प्रदर्शन में कुछ स्लोगन्स, नए नए स्लोगन्स आए, नए नए स्लोगन्स आए एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, वो सब चीज़ें, और बीच में एक जेनोसाइड का भी वर्ड आया, तो ये इंटरलिंक आपस में कैसे हो गया?
देखिए, इसमें कई एस्पेक्ट्स है। एक तो वैसे दुर्भाग्यपूर्ण ये है कि प्रोटेस्ट आपका राइट है, प्रोटेस्ट अपने मांगों के लिए डेमोक्रेटिक कंट्री में हर प्रकार का मतलब हर एक व्यक्ति को उसका अधिकार है, राइट है, उसका बेसिक राइट है, इसलिए उसको तो मैं बिल्कुल गलत नहीं मानता हूँ। ठीक कहते हैं कि वो अपने मांग को अगर वो एसर्ट नहीं करेंगे तो कौन करेगा। लेकिन उसमें खासकर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को पॉलिटिकल उस चीज़ से बचने की ज़रूरत है, ऐसा मुझे लगता है। इसमें जीनोसाइड वाला जो एस्पेक्ट है उसके भी दो हिस्से हैं। एक ये है कि कश्मीर में माइनॉरिटी कम्युनिटी के साथ जीनोसाइडल जो ये हुआ है, इसमें क्राइम्स हुए हैं, उसमें उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक, एक इकोसिस्टम है जो जीनोसाइड को लेकर लीगल मैकेनिज्म को चेंज करने की बात कर रहे हैं। इन दोनों में डिस्टिंक्शन करना है। हमारे यहाँ सरकार का मानना है और बहुत दिनों से मानना है कि हमारे एग्जिस्टिंग लॉज जो है, चाहे वो आईपी के आईपीसी के अंडर हो या और कोई भी उसमें हो, तो वो सफिशेंट है ऐसे क्राइम्स को पनिश करने के लिए। हमारे यहाँ जिन्होंने परपिट्रेटर्स थे, जिन्होंने क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी के, उनको अगर सज़ा नहीं मिली, वो लॉज की कमी के कारण नहीं हुआ, वो हुआ है क्योंकि किसी की इच्छा नहीं थी उनको सज़ा करने की। आप देखेंगे जैसे सिख राइट्स में सिखों पर जो अटैक हुए उन्नीस सौ चौरासी में, जब सरकार ने तय किया कि और, और एक प्रोसेस लिया तो उनकी पनिशमेंट शुरू हुई है ना। तो ऐसे ही कश्मीर में जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के साथ हुआ, उसका एक बिल्कुल एक अच्छी हाई पावर्ड, अच्छी एम्पावर्ड एसआईटी या कोई भी मैकेनिज्म करके उसको इन्वेस्टिगेट करके और पनिशमेंट होना चाहिए। ये निश्चित रूप से इसमें हम सबकी मांग है, हम सबकी ये बहुत दिनों से मांग रही है। लेकिन जो इकोसिस्टम जिसमें खासकर लेफ्टिस्ट्स का बड़ा योगदान रहता है, ऐसे लोग हैं जो देश विरोधी ताकतों में टुकड़े टुकड़े गैंग के गैंग के साथ जुड़े हुए लोग हैं, वो चाहते हैं कि यहाँ पर जो लीगल सिस्टम में बदल की जाए। मैं उसमें सरकार के स्टैंड को सही मानता हूँ कि हमारे पास बिल्कुल सफिशेंट कानून है सज़ा देने के लिए, क्योंकि ये जो एजेंडा वाले लोग हैं, अगर आप देखेंगे वो कितने सिलेक्टिव हो जाएंगे। अगर उनकी बात को हम भी जोड़ लेते हैं तो ये हम देश विरोधी ताकतों को मजबूत करते हैं, ऐसे मानना है मुझे, और ऐसे मुझे उसमें कोई डाउट नहीं लगता है। क्योंकि आज भी आप देखेंगे एक बहुत बड़ा एक सिस्टम है, इकोसिस्टम है, जिनको सिर्फ एक खास प्रकार का ही क्राइम दिखता है, उनको श्रद्धा के पैंतीस टुकड़े नहीं दिखाई देते, वो उस पर चुप बैठते हैं। उनको कश्मीर में जो हिंदू समाज के साथ हुआ वो उनको बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा है। वो सिलेक्टिव है, वो एक जगह पर आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट किसी भाषण को निकालकर उसको इतना बड़ा मुद्दा बनाते हैं, लेकिन जहां पर हर दिन ट्रेन से लेकर पब्लिक प्लेसेस में जो यहाँ की इवन मेजॉरिटी कम्युनिटी के साथ जो क्राइम्स हो रहे हैं, जो जिस प्रकार से एक नेटवर्क बनाया जा रहा है और राइट्स क्रिएट करने की कोशिश की रही है, जिस प्रकार से दिल्ली में जो हिंदू समाज के साथ हुआ है, इस प्रकार की जो बातें हुई हैं, उस सिस्टम का हम साथ दें, मुझे ये लगता है कि ये बिल्कुल गलत है, उससे हम सबको बचना चाहिए।
जी अजय जी, मेरा आखिरी सवाल आपसे ये होगा कि परसों हमारे पास एपेक्स कमेटी के एक मेंबर ए एन साधु साहब आए थे। उन्होंने जब ब्रीफ किया उस 2009-2010 एपेक्स कमेटी के बारे में, तो उन्होंने एक चीज़ बोली कि उस टाइम पे मनमोहन सिंह जी आए थे तो उन्होंने उनको रिक्वेस्ट की थी, उसके बाद ही जो पीएम पैकेज आया वो लागू हुआ, उन्होंने किया है। उन्होंने उन्होंने सीधे शब्दों में उनका ये कहना था कि वो पीएम पैकेज मनमोहन सिंह जी की देन है, जबकि आपका तथ्य कुछ और था।
देखिए, हमारे सीनियर लोग हैं, उन्होंने क्या कहना, वो किस पर बिलीव करते हैं, मैं उसको तो उसमें तो नहीं जाता हूँ, लेकिन फैक्ट सामने है। मान लो हम उन्हीं की बात मानते हैं कि ये उनकी देन है, तो इस पैकेज की अच्छाइयाँ बुराइयाँ वो दोनों एक्सेप्ट करते हैं ना, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो ले लेते हैं ना। ऐसा उनको कहना चाहिए कि हाँ जी, इसमें जो कमियां रही वो भी उन्हीं की देन है। सिलेक्टिवली रहते हैं। मैंने आपको पिछली बार भी कुछ तथ्य दिए, फैक्ट्स बेस्ड पर दिए हैं, और वो रिपोर्ट्स आप चाहें तो मैं अभी यहाँ से निकाल कर आपको दे देता हूँ। कौन इसमें पार्लियामेंट्री की वेबसाइट पर जो अवेलेबल है, डेट वाइज अवेलेबल है। जम्मू कश्मीर की सरकार जो भारत सरकार पैसा भी देती थी उसको भी खर्च नहीं कर रही थी। और जब स्वर्गीय सुषमा स्वराज जी इस पर पूछते थे तो होम मिनिस्ट्री का जवाब आता था कि भाई हम बार बार हमारे लिखने के बाद उन्होंने लेटर्स के नाम तक दिए हैं, तो हम बार बार कहने के बाद भी जम्मू कश्मीर की सरकार हमको वापस ना तो जवाब देती है ना वो कोई स्कीम बनाती है। इसी के बाद सुषमा जी ने एक सब कमेटी बनाई थी श्री एस एस अहलूवालिया जी के नेतृत्व में, स्पेसिफिकली सिर्फ पीएम पैक ये इसमें कश्मीर विस्थापित समाज के साथ जो अन्याय हुआ है उसको एड्रेस करने के लिए। वो पैकेज जम्मू भी आई, श्रीनगर भी गई, दिल्ली में भी उन्होंने सुनवाई की। 7 नवंबर 2007 को हम भी उसके सामने हमने हमारा केस प्रेजेंट किया दिल्ली की पार्लियामेंट्री एनेक्सी में, सारा रिकॉर्ड है। और उसके बाद साथ ही उन्हीं दिनों काव साहब ऑल इंडिया कश्मीरी समाज के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने एक केस दायर किया कोर्ट में। तो दोनों जगह उनको यानी कमेटी की तरफ से भी और कोर्ट में भी एक्शन टेकन रिपोर्ट मांगा गया सरकार से। ये उसकी बदौलत थी कि सरकार ने फिर यहाँ से आनन फानन में कहा कि हमने एक एपेक्स कमेटी गठन की है और उसके साथ मिलकर हम एक पैकेज बना रहे हैं और ये पैकेज इस तरह की है। ये फैक्ट्स हैं, चाहे वो कोई भी हों, जो भी एपेक्स कमेटी के मेंबर हों, उन सबको देखना चाहिए। अगर उसके बाद भी उनके पास कोई ज़्यादा बड़ा फैक्ट है, मुझे तो कोई अहम नहीं है, ईगो नहीं है, मैं तो फैक्ट्स पर बात करता हूँ और एक्सेप्ट करूँगा। इसमें एक चीज़ और भी देख लीजिए, उन्हीं दिनों वर्किंग ग्रुप्स भी बनाए थे। ये सब लोग जो उस सरकार के हामी थे, उनके हाँ में हाँ मिलाकर तालियां बजाते थे। जब सारा समाज जगती को सिलेक्ट करते हुए एज प्लेस सिलेक्ट करते हुए उसका विरोध कर रहे थे, वो कर रहे थे कि मुट्ठी और यहीं पर एग्जिस्टिंग प्लेसेस पर ही बनाया जाए, तो जो लोग वहाँ पर तालियां बजाने के लिए गए उनमें से कुछ लोग वर्किंग ग्रुप्स के भी मेंबर थे। क्या किया उन्होंने? उन्होंने हमको पांच ऐसी कैटेगरीज में, जिसमें से एक जो स्लेन टेररिस्ट जो मारे गए टेररिस्ट्स हैं, उनकी विडोज के साथ, यानी हमारा अत्याचार और उनके साथ जो जुल्म हुआ, यानी मरने वाला और मारने वाला दोनों को एक साथ रखा गया, दोनों को, दोनों के लिए ये पैकेज उन्होंने इस तरह से बनवा दिया। तो वो वर्किंग ग्रुप के मेंबर्स को और एपेक्स कमेटी के मेंबर्स को एक्सेप्ट करना चाहिए, जी हाँ जी हमने पैकेज बनवाया था जिसमें हमने यह कार्रवाई करी। अगर वो एक्सेप्ट करते हैं तो ठीक है।
अभी तक सिर्फ एपेक्स कमेटी की बात हो रही थी, आपने आज एक और खुलासा कर दिया, वर्किंग ग्रुप भी कोई बना था।
पांच वर्किंग ग्रुप्स बने थे जिसमें से अलग अलग चीज़ों को एड्रेस करने के लिए बने थे। सारी दुनिया को मालूम है, उसकी रिपोर्ट्स आई हुई हैं। उसमें से जो इकोनॉमिक रिलीफ और इसके लिए बना था, उसमें से जो हमको डाला गया था वो आप देखेंगे तो उसमें हम उनके साथ थे जिसमें टेररिस्ट्स की विधवाएं, यानी मारे गए टेररिस्ट्स की विधवाएं हैं, उनके साथ हमको रखा गया था, जो अपने आप में बहुत दुर्भाग्यपूर्ण थे। हमारे में से जो लोग वहाँ चाहिए थे उनको सचमुच में इस अपमान का विरोध करना चाहिए था और त्यागपत्र देना चाहिए था। मेरी जानकारी में ऐसा नहीं है कि किसी ऐसे सदस्य ने वो भी किया।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आज संविधान दिवस है और इस संविधान दिवस के ऊपर हम उम्मीद करते हैं कि जो पीएम पैकेज एम्प्लॉयज़, जी जी कुछ
हाँ रोहित जी, इसमें से मैं एक चीज़ और इस वक्त ये कहना चाहता हूँ, जो हमारे ये एम्प्लॉयज़ है, इसमें मैं मेजॉरिटी कह रहा हूँ कि परिवारों में बहुत बुरी हालत है। हम जानते हैं कि इवन जो जो हमारे सर्विस रूल्स हैं उसमें अगर कोई सस्पेंड भी होता है तो पनिशमेंट एम्प्लॉय को होता है, एम्प्लॉय के फैमिली को नहीं होता है। मैं जहां accommodation और security के बारे में सरकार के इनसेंसिटिविटी का विरोध करता हूं, मैं इसमें भी सरकार से निवेदन, एडमिनिस्ट्रेशन से निवेदन करता हूं, खासकर एलजी साहब से, चीफ सेक्रेटरी साहब से, कि वो देखें कि इन परिवारों की हालत किस प्रकार के हैं। आज का भारत केयरिंग भारत है, आज का भारत दुनिया की ध्यान रखने वाला भारत है। ऐसे में अगर हम हमारे ही एम्प्लॉयज़ को इस तरह से सफ़र होने, परिवारों को समझ, ये दोष एडमिनिस्ट्रेशन पर आएगा। इसलिए मेरा बिल्कुल पुरजोर अपील है एडमिनिस्ट्रेशन से कि इनकी सैलरीज़ को बहुत जल्द जल्द से जल्द इनको इशू की जाए, इनको रिलीज़ की जाए।
जी जी, संविधान दिवस के ऊपर ही, उपलक्ष्य पे ही आज अजय जी का कहना है कि वाकई में ये सब लोग बहुत मजबूर हैं, इनकी फाइनेंशियल जो कंडीशन है वो सही नहीं है, इनकी सैलरी रिलीज़ की जाए और इनके इशू को एड्रेस किया जाए सरकार द्वारा। वीडियो जर्नलिस्ट सुमन के साथ मैं रोहित भट्ट, देखते रहिए The Right News.